अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat। ये देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं mutton paya soup. ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है और काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है। सबसे पहले हमने पायों को बॉईल कर लिया था, फिर उसका मसाला तैयार किया था, होममेड मसाला तैयार किया था हमने, और इसे अच्छी तरह से फिर प्रेशर कुकर में ही भून लिया था और उसके अंदर बॉइल्ड पाए डाल दिए थे। और फिर इसमें हमने पानी ऐड करके इसमें काफ़ी सारा विसल दे दिया था और इस तरह से हमारा मटन पाया या paya soup की रेसिपी रेडी हो गई थी। तो इस रेसिपी को जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पायों को हमने अच्छी तरह से तीन बार टैप वाटर के नीचे वॉश कर लिया है। मटन पाए बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार पाए लिए हैं। पाए को हमने साफ़ करा के ले लिया था और फिर जो इसके ऊपर एक्स्ट्रा बाल थे उसे मैंने गैस पे रोस्ट कर लिया था। तो जो इसमें एक्स्ट्रा बाल थे वो निकल गए थे रोस्ट करने की वजह से। कुछ सेकंड्स के लिए ही हमें इसे रोस्ट करना है गैस के ऊपर। ये देखिए इस तरह से रोस्ट करने से इसके एक्स्ट्रा बाल जो रहते हैं वो निकल जाते हैं। यहाँ पर हमने लिया है एक मीडियम साइज़ ऑनियन, इसे लंबा लंबा स्लाइसेस में कट कर लिया है। यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया है, इसे फाइन चॉप कर लिया है और यहाँ पे रख दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ मसालों में हमने लिया है आठ से दस हरी मिर्च। मिर्च की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ का आधा प्याज लिया है, इसे मोटे मोटे स्लाइसेस में कट करके यहाँ पे रख लिया है। यहाँ पर आधा कप हमने हरा धनिया लिया है। यहाँ पे मैंने आधा टीस्पून काली मिर्च लिया है, एक टीस्पून ज़ीरा लिया है, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है, पाँच लौंग लिया है, पाँच हरी इलायची लिए है, तीन पत्तियाँ मैंने स्टार एनस की ली है, आधा जायपत्रा लिया है, एक मीडियम साइज़ का लहसुन लिया है जिसकी सारी कलियों को छील के रख दिया है, दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे कट करके रख दिया है। यहाँ पाउडर मसालों में हमने सिर्फ दो चीज़ें ली है, हाफ टी स्पून हमने हल्दी पाउडर लिया है और एक टीस्पून नमक लिया है। बाकी सारे मसाले हमने ऑलरेडी ले लिए हैं, इसके लिए पाउडर मसालों में और कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। इस प्लेट में जितने भी मसाले हमने लिए हैं उसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे बारीक पीस लेंगे। ये देखिए मसाले को हमने अच्छी तरह से बारीक पीस लिया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं और आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, प्रेशर कुकर को गैस पे चढ़ा दिया है। अब इसके अंदर हमने जो सारे पाए लिए थे वो सारे पाए डाल देंगे इसके अंदर और इसके साथ ही हम डाल देंगे जो स्लाइसेस में कटा हुआ हमने प्याज लिया था एक मीडियम साइज़ का, वो सारा प्याज इसमें डाल देंगे। इसके साथ ही हम डाल देंगे एक टीस्पून नमक और जो हाफ टी स्पून हमने हल्दी पाउडर लिया था वो भी इसी के साथ डाल देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे आधा लीटर पानी, ये दो ग्लास पानी है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से एक बार स्पून की मदद से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद प्रेशर कुकर का लिड लगा देंगे और इसे हाई फ्लेम पर ही हम विसल दे देंगे, दस विसल देंगे हम इसे हाई फ्लेम पर ही।
दस विसल हो चुके थे और मैंने प्रेशर को ऑटोमेटिकली रिलीज़ होने दिया था। अब मैं आपको इसे ओपन करके दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से इसके अंदर से धुआँ उठ रहा है और पानी इसका पूरा सूख गया है। अच्छी तरह से बॉईल हो गया है पाया, लेकिन अभी भी कम्प्लीटली कुक नहीं हुआ है। आधा कच्चा है ये और आधा ही पका है, बाकी का हम मसालों के साथ पकाएंगे इसे। ये देखिए हमने सारे पायों को प्रेशर कुकर से निकाल के इस बाउल में डाल दिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। पायों को उबालने के बाद मैंने प्रेशर कुकर को अच्छी तरह से घस लिया था, क्योंकि पाए वैसे भी बहुत स्टिकी होते हैं। अगर हम प्रेशर कुकर को बिना घसे इसमें फिर से मसाला भुनेंगे तो मसाला चिपकने लगेगा, अच्छी तरह से रोस्ट नहीं होगा। इसमें मैंने अब डाल दिया है आधा कप ऑयल और अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। और इसमें अब ऐड कर दिया है एक फ़ाइन चॉप जो हमने मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया था, वो सारा ऑनियन इसमें डाल दिया है। अब इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। ये देखिए ऑनियन सब अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो सारा हमने मसाला पीस के रखा था, वो सारा मसाला इसमें डाल देना है हमें। उसके साथ ही ये जो ग्राइंडर जार में थोड़ा सा मसाला लगा रह जाता है, वो भी मैंने थोड़ा पानी से निकाल के इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक। नमक डालते समय आपको ज़रा ध्यान से नमक डालना है, because हमने जब पाए उबाले थे उसमें भी एक टीस्पून नमक डाला था। अब ये जो एक टीस्पून नमक मैंने मसालों के साथ डाला है वो ग्रेवी के लिए डाला है। अब इसे हम अच्छी तरह से स्टर कर लेंगे। अब हम प्रेशर कुकर का लिड ऊपर से ढकने की तरह ही लगाएंगे और मसालों को हम मीडियम फ्लेम पे जब तक भूनेंगे जब तक मसाला ऑयल ना रिलीज़ कर दे। ये देखिए करीबन 10 से 15 मिनट हमने मीडियम फ्लेम पे मसालों को भून लिया था और ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे सारे जो उबले हुए पाए हैं। पाए डालने के बाद इसे एक बार अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे तीन ग्लास पानी, करीबन 700 सौ एम एल पानी है ये। पानी की क्वांटिटी कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मुझे थोड़ा सा पतला ग्रेवी चाहिए, इसके लिए मैं इसमें तीन ग्लास पानी डाल रही हूँ। अगर आपको थोड़ा सा गाढ़ा ग्रेवी चाहिए तो इसमें थोड़ा सा कम पानी आप डाल सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद इसे एक बार स्टर कर लेंगे और स्टर करने के बाद प्रेशर कुकर का लिड लगा के इसे हाई फ्लेम पे रख देंगे और 10 विसल आने देंगे हाई फ्लेम पर ही। जैसा कि मैंने आपको बताया था, हमने पायों को बॉईल करने के टाइम सिर्फ आधा ही उसे पकाया था, आधा हम अभी पकाएंगे इसे मसालों के साथ और जो पानी हमने डाला था उसके साथ। ये देखिए 10 सीटियों बाद जब इसका प्रेशर रिलीज़ हो गया है तो मैं आपको इसे ओपन करके दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं इसमें से काफ़ी सारा धुआं उठ रहा है, कितनी अच्छी तरह से पाया गल गया है, ग्रेवी भी बस अच्छी तरह से प्रिपेयर हुई है। और ये देखिए मैं आपको इसे स्पून में लेके दिखा रही हूँ कितनी अच्छी तरह से गल गया है पाया, आपको देख के ही पता चल रहा होगा। तो अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। ये देखिए अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं पाया कितनी अच्छी तरह से गला हुआ है और ग्रेवी कितनी अच्छी तरह से पतली से प्रिपेयर हुई है। पतली ग्रेवी ही अच्छी लगती है पाए में, अगर ज़्यादा गाढ़ी ग्रेवी करेंगे तो ये पाया थोड़ा सा ठंडा होने के बाद और ज़्यादा स्टिकी और गाढ़ा हो जाता है। इसीलिए आप कोशिश कीजिए कि थोड़ी सी पतली ही ग्रेवी बनाएं।
अब इसे हम थोड़ा सा धनिया पत्ता के साथ गार्निश कर देते हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से ग्रीन ग्रेवी बनी है, कितना मज़ेदार लग रहा है ये देखने में। मज़ेदार सा mutton paya soup खाने के लिए अब तैयार है। इसमें आपको जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई है इस वीडियो में, जो टिप्स दिए हैं, उन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है और आपका भी paya soup इसी तरह से परफेक्ट बन जाएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी ही और मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।